नमस्कार दोस्तों, Learner Dot Com में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि आपकी गाड़ी के dashboard पर लगा ये बटन जिस पर A Off कर कर लिखा है, इसका क्या मतलब रहता है और ये किस काम आता है। तो जब भी हम इस बटन को प्रेस करते हैं, आपको इसका इंडिकेशन आपके एमआईडी पर भी आता है। तो यहाँ पर भी आपको सेम इंडिकेशन देखने को मिलता है। तो आखिर इसका क्या मतलब है, आइए जानते हैं। ये उन्हीं गाड़ियों में मिलेगा आपको जिन गाड़ियों में idle start stop function आता है। ये fungtion एक तरह से एक माइक्रो हाइब्रिड fungtion होता है, जिसमें कि जब भी गाड़ी आपकी idle सिचुएशन में आती है, जो कि ट्रैफिक लाइट पर भी हो सकता है या किसी भी ट्रैफिक जाम के अंदर भी हो सकता है, वहाँ पर जब भी आपकी गाड़ी एक idle सिचुएशन पर आती है for more than three to five seconds, आपका जो इंजन है, जो इग्निशन है, वो टर्न ऑफ हो जाता है और आपको इससे फ्यूल सेविंग भी होती है। तो ये बटन प्रैक्टिकली दिया किस लिए गया है कि अगर आप उस सिस्टम को ऑफ करना चाहते हैं, कि आप नहीं चाहते कि जब भी मतलब आप idle सिचुएशन में आए तो ये गाड़ी आपकी ऑफ हो जाए, उस कंडीशन में आप इस बटन को प्रेस कर सकते हैं और आप देखेंगे कि जब यहाँ पर इंडिकेशन आ रहा है, that means कि आपका ये मैकेनिज्म अब ऑफ हो चुका है। अब आप जब भी idle सिचुएशन में भी आएंगे तो भी आपकी गाड़ी का इग्निशन ऑफ नहीं होगा। बट आपको मैं बता दूं कि ये केवल सिर्फ एक बार ही काम करेगा जब तक कि आपकी गाड़ी का इग्निशन ऑन रहेगा। जैसे ही आप गाड़ी को ऑफ करेंगे और दोबारा से start करेंगे, ये जो fungtion है ये बाय डिफ़ॉल्ट दोबारा से आपका एक्टिवेट हो जाता है। तो इसको आपको अगर चाहें तो हर बार आपको मैनुअली इसे ऑफ करना पड़ेगा, बट हम रेकमेंड करते हैं कि आप इसे ऑफ ना करें, क्योंकि इससे आपकी idle सिचुएशन में जो गाड़ी में फ्यूल बर्न होता है और वेस्ट होता है प्रैक्टिकली, उसको ये सेव करता है। और अब जानते हैं कि मैनुअल एंड ऑटोमेटिक दोनों ट्रांसमिशंस में ये आखिर काम कैसे करता है। तो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के अंदर जब भी आप ट्रैफिक सिग्नल पर मान लीजिए आप रुके हैं, तो आपकी गाड़ी idle सिचुएशन में आती है। तो अगर आप डी मोड पर भी हैं, ड्राइविंग मोड पर, और आपने ब्रेक प्रेस किया, तो आपने ब्रेक प्रेस कर कर रखा हुआ है गाड़ी में, और आप थ्री टू फाइव सेकेंड से ज़्यादा idle सिचुएशन में रहते हैं, तो ऑटोमेटिकली आपका इंजन जो है वो टर्न ऑफ हो जाता है। उसके बाद जैसे ही ग्रीन सिग्नल होता है या फिर आप मूव करना चाहते हैं, उस कंडीशन में आपको सिर्फ एक बार एक्सीलेटर प्रेस करना है और आपकी गाड़ी वहीं से चलना शुरू हो जाती है। In case of manual transmission, आपको ये feature यूज़ करने के लिए जब भी आप idle सिचुएशन में आते हैं, आपको अपनी गाड़ी को न्यूट्रल में लाना पड़ेगा और न्यूट्रल में idle सिचुएशन पर खड़ी रहने पर तीन से पाँच सेकंड के बाद आपका इग्निशन ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। तो जैसे ही आप दोबारा से क्लच प्रेस करेंगे गाड़ी को चलाने के लिए, ऑटोमेटिकली आपका इग्निशन ऑन हो जाएगा।
और साथ ही जैसा कि हमने शुरुआत में बताया, अगर आपको ये feature लगता है कि आपको बार-बार ट्रैफिक सिग्नल में गाड़ी बंद होना पसंद नहीं है तो आप इसे इस बटन को प्रेस कर कर ऑफ कर सकते हैं। तो आई होप इस शॉर्ट वीडियो के थ्रू आपको जानकारी मिली होगी इस बटन के फंक्शन से रिलेटेड। ऐसी बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल पर उपलब्ध हैं जिन्हें आप देख सकते हैं, और इसी प्रकार की और बहुत सारी वीडियोस फ्यूचर में भी देखते रहने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much for your time.